आज हम डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित पाठ वसंत आ गया का सारांश के रूप में अध्ययन करेंगे। प्रस्तुत पाठ गधजीवितम से उद्धृत है, जिसके शैली निबंध के रूप में है। यह पाठ के रचनाकार हजारी प्रसाद द्विवेदी वे ऐसी रचनाओं को अपने विचार निबंधों के माध्यम से एक गंभीर चेतना को जागृत करने के लिए यहाँ पर यह पाठ की रचना की है। यह प्राकृतिक के उन स्वरूपों का भी दर्शन कराना चाहते हैं जो मानव उसे देखता है लेकिन नहीं समझता है। ऋतुराज वसंत का आगमन है, अपने समस्त ऐश्वर्य के साथ तो वह आ चुका है, किंतु प्रकृति के सभी पेड़ पौधे एक समान प्रसन्न नहीं दिख रहे। कोई खुश है कि आज बसंत आ गया है तो कोई दुख भी है। कुछ तो वसंत के आभा से दीप्त हो उठे हैं, वह उल्लिस उल्लासित हो चुका है, दीपित हो चुका है, और कुछ वसंत के अभाव में सर्वदा मलिन अपने आप को कह रहे हैं क्यों आ गया। कुछ को नए कलेवर प्राप्त हैं। आप भी देखिएगा, जब बसंत का आगमन होता है, पुराना पौधा का जितना भी पुराना पत्ता है पौधे का वह झड़ जाता है, नया कोपला आता है एक नया उमंग के साथ, तो कुछ अपने चेहरे पर मुँहरी सूरत लेकर आते हैं। लेखक का कहना है वसंत किसी पर स्वयं नहीं आता है, अपितु वह किसी के द्वारा लाया जाता है। वह जब चाहे तब बसंत का आवाहन कर सकता है। जब शांति निकेतन में लेखक बैठे थे तो उनके आगे दो कचनार, आप लोग भी देखे हुए कचनार का फूल बहुत ही सुगंध देता है और उसको खाया भी जाता है। एक तो खूब मोटा ताज़ा स्वस्थ व सबल है, फूल फल से रिक्त है, तथा दूसरा मरील सा फूल फल से लदा हुआ। प्रथम के जीवन में बसंत का अभाव है तो दूसरे पर वसंत का बड़ा ही महवा प्रभाव पड़ता है। पेड़ एक ही बार लगाए गए हैं लेकिन दोनों के भाग्य अलग-अलग हैं। उसी प्रकार से हमारे जीवन के भाग्य भी अलग-अलग होते हैं। एक देखने में स्वस्थ और सबल रहने पर भी दिल को आश्रित कांति के रूप में देखता है और प्रसन्न है, और दूसरा अपनी इस चेहरे के कालीनता को, मलिनता को देखता है और सोचता है कि क्या यह जीवन उसके उमंगों को पूरा कर सकता है। एक शरीर से स्वस्थ रहने पर भी मायूस बना है तो दूसरा छिनकाया रहने पर भी आनिशित खुशहाल दिल नजर आता है। प्राकृतिक की जो कोलाहलपूर्ण जीवन है और वह संपन्नता दिल उदासी का भयंकर रूप पले हुए तो कोई विपन्न चेहरे से भी मुस्कुराने का अभाव सम्मिलित दिखाई देता है। एक सुख से रोता है तो दूसरे संकट से मुस्कुराता है। अपना अपना भाग्य है, कोई इस पर क्या कहता है। द्विवेदी जी इस रचना में हृदय की एक मरील कचनार के पेड़ को देखकर तरह तरह की भावना उठ रही है। कवि का हृदय, वह अपने हृदय को थाम न सके, कलम हाथ में लिए हृदय भावनाओं को एक के बाद एक कागज पर शब्दों के बाणों के साथ उसे निबंध के कलाओं में मर्मित करते हुए जाति पुष्पों का एक केदार है, पर इन पर एक मूर्ति छाया और कवि प्रसिद्धि पर लिखी हुई एक लेख में संशोधन की आवश्यकता महसूस हुई। एक मित्र ने आस्था में मल्लिका का गुल भी लगा रखा है, जो किस प्रकार बस जी रहा है। वह कारवीर और को बिदार के झाड़ में उन्हीं मित्रों की कृपा से फल कहीं पर उदास, कहीं पर उदर कवियों की दुनिया हल्ला हो गया है। प्राकृतिक रानी नया श्रृंगार कर रही है और फिर जाने क्या क्या कवि के आश्रय में रहता है। वह भाग्य पर प्रसन्न होकर क्यों क्या करे और उनकी जो प्राकृतिक मरमता है इसके रूपों को बड़ा ही मार्मिक ढंग से प्रस्तुत किया है। थोड़ी देर पर वह पलाश ऐसे फूला हुआ है कि ईर्ष्या न हो। आप देखिएगा पलाश का पेड़ पर लाल लाल जिस सिमर का फूल होता है उसी तरह से उस पर भी होता है, मगर उसे किसने बताया कि वसंत आ गया। मैं थोड़ा थोड़ा समझ हूँ, वसंत नहीं ले गया जाता है, जो चाहे जब चाहे अपने घर ले जाए। वह मरीन कचनार ले आया, अपने मोटे राम तैयार कर रहे हैं और मैं मुझे बुखार आ रहा है। यह भी नियमित का मजाक है कि हमारी दुनिया में हल्ला हो गया है कि वसंत आ रहा है, किंतु मेरे पास आया बुखार। अपने कचनार की ओर देखता हूँ और सोचता हूँ कि मेरी ही वजह से यह यहीं रुका है। इस निबंध का विषय इतना हल्का फुल्का है, लेकिन शब्दों के वान और विषय की प्रतिभा के बल पर इस पर हजारी प्रसाद द्विवेदी की जो शब्दों के बोधमय है, उसमें संस्कृत के तत्सम शब्दों के बहुत प्रयोग किया गया। उर्दू के प्रचलित शब्दों का भी खुलकर प्रयोग द्विवेदी जी ने किया है। केवल संस्कृत के तत्सम शब्दों के ही प्रयोग नहीं करते हैं, अपितु अपनी भावनाओं की अभिव्यक्ति के लिए अपने कथन को सरलता व सरसता के साथ, एक नई सादगी, एक नई विचार के साथ निबंध शैली में इसे उर्दू तथा अन्य भाषाओं के प्रचलित अर्थपूर्ण शब्दों का प्रयोग करते हैं। नीरस विषय भी द्विवेदी जी के घूसर हाथों में पड़कर सरस और सजीव बन जाती है। द्विवेदी जी ने इन छोटे से निबंध में मानव जीवन का सार और उनकी घटनाएँ, सुख दुख, मर्मताओं को प्रसन्नचित्त मनुष्य ही संसार में कुछ कर सकता है, दूसरों पर अपना प्रभाव भी जमा सकता है, दूसरों के दिल में घर बना सकता है। अप्रसन्न रहने वाला व्यक्ति अपने आप के लिए भी भार के समान है। वसंत समय के साथ गतिमान है। हर साल बसंत आएगा, जो चाहे उसे अपने जीवन में जिस किसी भी समय उतार ले। मनुष्य वसंत की इच्छा के अधीन है, अपितु वसंत का आगमन हर साल हर समय होता ही रहता है। हजारी प्रसाद द्विवेदी वसंत आ गया में उन्हीं प्राकृतिक और मानव के निहित हर्ष, उल्लास, द्वेष, ईर्ष्या और उनकी भावनाओं के रूपों में निबंध की जो शैली है वह बड़ी ही मार्मिक है। यह वीडियो आप न्यू Education Point के तरफ से हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित पाठ गधजीवितम से लिया गया पाठ बसंत आ गया देख रहे थे। जय हिंद, जय भारत।